So hey guys once again welcome back to my YouTube channel. मैं हूं आप सभी का अपना दोस्त Rider Risingstar. और फ्रेंड्स, आज जो अपनी raider है, raider 125, ये क्रैश हो गई है, इसका एक्सीडेंट हो गया है और बहुत ही बुरा लग रहा है इसके लिए। तो फ्रेंड्स देखते हैं आज इस raider की बिल्ड क्वालिटी पे भी बात कर लेंगे कि एक्सीडेंट होने के बाद इसमें क्या कुछ टूटा है या फिर क्या इफ़ेक्ट आता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आप लोग को दिखा दूं कि हमारी जो बाइक है वो राइट साइड से गिरी थी और राइट साइड से गिरने के बाद भी जो है इसमें कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा है। जैसा कि कुछ लोग कह रहे थे कि इसका टैंक जो है प्लास्टिक बॉडी बाइक है तो इसका टैंक फूट जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। फ्रेंड्स ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लोग देख सकते हैं कि टैंक पे इसके एक, एक स्क्रैच तक नहीं पड़ा है, जबकि बाइक जो है पूरा बेहतरीन तरीके से गिरी थी। आप कह सकते हैं कि मैं आप लोग का भी वन बाय वन करके दिखा दूँगा। बट फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं आगे से यहाँ बाइक पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा है। आगे से ये पूरा हमारा जो आ, इसका हेडलैम्प है ये बिल्कुल सेफ़ है। बस यहाँ पे ये जो इसका ये नंबर प्लेट है आप लोग देख सकते हैं ये यहाँ पे क्रैक हो चुका है, ये चीज़ें यहाँ पे क्रैक हो गई है। बाकी ये स्क्रैच वगैरह पड़ गए हैं और यहाँ पे ये इसके जो इंडिकेटर है इस पे स्क्रैच पड़ गए हैं और थोड़ा सा ज़्यादा स्क्रैच है, हालांकि मालूम नहीं दे रहा है। और यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो ब्रेक बार है ये टूट चुका है और यहाँ पे ये आप लोग देख सकते हैं कि जो हैंडल पे है ये स्क्रैच पड़ा हुआ है। और बाकी मिरर गार्ड पे यहाँ पे मिरर पे जो है इसके हैंडल पे यहाँ पे स्क्रैच पड़ा हुआ है। और फ्रेंड्स बाइक आगे से बिल्कुल सेफ़ है, आगे से कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। और रही बात टैंक की, तो टैंक पे फ्रेंड्स बिल्कुल भी स्क्रैच भी नहीं है, क्योंकि ये जो लेग गार्ड था, लेग गार्ड ने थोड़ा सपोर्ट किया। आप लोग देख सकते हैं कि लेग गार्ड पे यहाँ पे स्क्रैच पड़ा हुआ है, लेकिन लेग गार्ड ने पूरा सपोर्ट किया और टैंक पे कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं हल्का सा ये स्क्रैच आया हुआ है जो कि बहुत माइनर है और हो सकता है ये सही भी हो जाए। अभी शोरूम पे जाके क्लेम किया जाएगा, देखेंगे क्या होता है। और फ्रेंड्स राइट साइड से ही बाइक गिरी है, लेफ़्ट साइड से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि बाइक जो है राइट से गिरने की वजह से जो भी प्रॉब्लम्स आई है इसके राइट साइड में ही आई है। बाकी फ्रेंड्स इसका जो ये हैंडल है ये पूरा टेढ़ा हो गया है। आप लोग को मैं दिखा दूँ, जैसे कि अगर हम लोग इस साइड से इसको ऐसे करते हैं तो ये टैंक में टच नहीं होता है, लेकिन ये हैंडल टेढ़ा होने की वजह से ये पूरा फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं टच हो जा रहा है। यहाँ पे बिल्कुल भी स्पेस नहीं बच रहा है, तो इसकी वजह से ये जो हैंडल इसका थोड़ा टेढ़ा हो गया है। बाकी यहाँ पे इसके राइट साइड में और कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ्रेंड्स बाइक में जो भी प्रॉब्लम आई उसके बैक में आई है। आप लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं इसके साइलेंसर पे ये स्क्रैच पड़ा है, यहाँ स्क्रैच है और फिर कुछ यहाँ पे भी है थोड़ा बहुत। लेकिन फ्रेंड्स इसका बैक साइड पूरा वेस्ट हो गया है, क्योंकि फ्रेंड्स जो बाइक है बैक साइड से ही ठुकी है। आप लोग देख सकते हैं बैक साइड से पूरा इसका जो मडगार्ड है वो पूरा ख़त्म हो गया है। और फ्रेंड्स मडगार्ड ख़त्म होने के बाद फिर जो है बाइक को थोड़ा सा मडगार्ड इसमें पूरा टायर में इसके लड़ रहा था और स्क्रैच आ रहा था, इसकी वजह से देख सकते हैं टायर पे भी पूरा स्क्रैच आ गए हैं, टायर भी थोड़ा सा कह सकते हैं कि वेस्ट ही हो गया है। पूरा जो है कि पूरे सर्कल में, पूरे राउंड में ये पूरा जो है इसका मडगार्ड इसी तरीके से इसमें स्क्रैच पड़ा है, जिसकी वजह से पूरा टायर में लाइनिंग आ गए, स्क्रैच आ गए हैं। और बाकी फ्रेंड्स आप लोग पीछे से इसकी हालत देख सकते हैं, पूरा वेस्ट हो गया है। आप लोग को मैं इसका मडगार्ड दिखा दूँ तो मडगार्ड बस ये बचा है और कुछ भी बचा नहीं, बाकी पूरा ख़त्म हो गया। और फ्रेंड्स यहाँ पे इसका ये जो पूरा ओपन हो गया है, ये यहाँ पे ओपन हो गया है, ये यहाँ से पूरा देख सकते हैं आप लोग ओपन हो गया है। इसका ये जो लॉक है ये खुल नहीं रहा है, पूरा जाम हो गया है, सीट भी नहीं खुल रही है। और गाड़ी के पेपर वगैरह, इंश्योरेंस पॉलिसी वगैरह सब इसी डिग्गी में है और खुल भी नहीं रहा है। तो क्लेम करने के लिए कुछ इसका उपाय लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब तक पेपर नहीं मिलता क्लेम कैसे कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स यहाँ से लेफ़्ट साइड में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी प्रॉब्लम है राइट साइड में ही है। और ये इसका जो है बैक साइड ही ज़्यादा प्रॉब्लम है, बैक ही पूरा वेस्ट हुआ है। देखते हैं फ्रेंड्स इसका क्या कुछ आता है, क्या खर्च आता है। अभी फ़िलहाल हम लोग जो है इसके बिल्ड क्वालिटी बात करते हैं। तो बिल्ड क्वालिटी फ्रेंड्स भले से ही ये बाइक जो है प्लास्टिक बॉडी है, लेकिन इसमें ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं है, क्योंकि इसको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि आप लोग कह सकते हैं कि बाइक गिरने के बाद सारा का सारा इस पर जो वेट है वो उसका लेग गार्ड मैनेज कर लेता है। और फ्रेंड्स बाइक में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, बाइक स्टार्ट हो रही है, चल रही है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस हाँ फ्रेंड्स इसका जो मडगार्ड है बैक साइड का वो थोड़ा सा वेस्ट हो गया है, उसको दिखाया जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो मडगार्ड है ये अंदर ये लोहा है, तो इसकी वजह से ये सीधा भी नहीं हो रहा है, पूरा टेढ़ा हो गया है। ये जो इंडिकेटर है वो गार्ड में अंदर चला गया है, निकल भी नहीं रहा है। और फ्रेंड्स इस, इसको इसी तरीके से लेके जाएंगे शोरूम पे, क्लेम किया जाएगा। देखते हैं क्या इसका सोल्यूशन लोग देते हैं या फिर कितना खर्च आता है। तो फ्रेंड्स उसकी एक अलग से प्रॉपर वीडियो बना दी जाएगी। फिलहाल फ्रेंड्स इस बाइक की जो बिल्ड क्वालिटी है बेहतरीन है, बढ़िया है, क्योंकि इसके टैंक पे, हेडलैम्प पे या फिर फ्रंट के मडगार्ड पे कोई भी इफेक्ट नहीं आया है, कहीं भी स्क्रैच भी नहीं पड़ा है। बाइक बिल्कुल सेफ है, जो भी प्रॉब्लम है मडगार्ड में है। बाकी ये फ्रंट में ब्रेक हैंडल टूट गया है, उसको सही करा लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है हमारी tvs raider। बाकी बिल्ड क्वालिटी बढ़िया है, बेहतरीन है। जिन, जिन भाई लोग ने भी ये कहा था कि नहीं ये प्लास्टिक मेडल है और प्लास्टिक बॉडी बाइक है, नहीं लेना चाहिए, तो आप लोग देख सकते हैं क्या कंडीशन आपके सामने है। बाकी फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी इसकी नेक्स्ट वीडियो जब हम लोग शोरूम पे चलेंगे, वहाँ पे क्लेम करेंगे क्या खर्च आता है, कितना आता है, तो वहाँ पे बात किया जाएगा। Okay friends, thank you so much.